छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के टोटल हम सौ प्रश्न देखेंगे, जिसमें छत्तीसगढ़ में व्यापम और पीएससी में ऐसे ही प्रश्न देखने को मिल रहा है। चाहे आप हॉस्टल वार्डन की तैयारी का है, आप महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं ना, क्योंकि हम टोटल सौ प्रश्न देखेंगे, आपका तीस परसेंट, मैं कहता हूँ तीस परसेंट आपका क्लियर हो जाएगा, यहीं से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। चलिए, यह प्रश्न टोटल हम सौ प्रश्न देखेंगे। छत्तीसगढ़ में एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न देखने को मिल रहा है, क्योंकि जितने भी मैं क्वेश्चन लाया हूँ सौ प्रश्न, यह आपका व्यापम और पीएससी में कई बार रिपीट हुआ है, बार बार रिपीट हो रहा है। तो चाहे आप श्रम निरीक्षक के एग्जाम में देखे होंगे, चाहे आप आ, क्या बोलते हैं प्यून यानी कि चपरासी भर्ती का जो एग्ज़ाम हुआ है हाल ही में, उसमें आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए रिपीट क्वेश्चन हुआ है, एक बार देखते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखना है ना, क्योंकि यह काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको यूज़फुल लगता है कि नहीं लगता, अब लास्ट में कमेंट करके बताना। अभी आपको कमेंट नहीं करना है, बस वीडियो में आपको अच्छे से रिवाइज करके जाना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन कब हुआ है? तो एक नवंबर दो हज़ार को। छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी क्या है? रायपुर। वर्ष दो हज़ार को किस राज्य से अलग होकर छत्तीसगढ़ एक नया राज्य बना है? मध्य प्रदेश। इसका पीडीएफ आपको नहीं मिलेगा, इसको मैं डायरेक्ट पीडीएफ को मैं डायरेक्ट कंटिन्यू क्लास कराऊंगा, जिससे आप अच्छे तरीके से रिवाइज कर सकते हैं। अगर आपको मैं पीडीएफ दे भी देता हूं तो आप पढ़ते नहीं हैं, है ना, इसीलिए कह रहा हूं सत्ताईस को आपका महिला पर्यवेक्षक का एग्जाम है, तो आप लोग जल्दी से पढ़िएगा। ठीक है, तो चलिए चौथा क्वेश्चन के बाद देखते हैं। भारत के लोकसभा में छत्तीसगढ़ राज्य संबंधी मध्य प्रदेश पुनर्गठन विधेयक कब पारित किया गया है? तो इकतीस जुलाई दो हज़ार को पारित किया गया। इसको अच्छे से पढ़ लेना इस क्वेश्चन को। ठीक है, राज्य में कुल कितनी राज्यसभा है? तो पाँच है ना। ये कम से कम पाँच से छः बार एग्जाम में पूछा गया है। जैसे कि अभी लेबर इंस्पेक्टर का एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया है, उसके बाद प्यून यानी कि चपरासी भर्ती मंत्रालय का एग्जाम हुआ है उसमें भी पूछा गया है, है ना। तो मैं वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो बार बार रिपीट होता है। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं कि छत्तीसगढ़ राज्य में कुल कितने विधानसभा सीट है। तो आप सभी को मालूम होगा, जनरल सामान्य बात है, सामान्य बात है कि छत्तीसगढ़ राज्य में कुल टोटल आपका नब्बे विधानसभा है। ठीक है, राज्य में कुल कितनी लोकसभा सीट हैं? तो ग्यारह। देखिए, और ये आपका राज्य वर्तमान कितने संभाग है? पाँच। लेकिन यहाँ पर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि लोकसभा में कितने सीट है, तो लोकसभा में आप बताएंगे कितनी सीट है लोकसभा में, यहाँ पर बताइए जल्दी से कमेंट करके। देखिए, राज्य में पूछा जाए तो ग्यारह, अगर लोकसभा में पूछा जाए तो आप पाँच, और दोनों मिलकर क्या बनाती? दोनों मिलकर आपका संसद बनाती, जो कि टोटल कितने संसद? सोलह, यानी कि दोनों मिलकर आपका संसद बनाती। ठीक है, चलिए जितने भी जो भी बोल रहा हूँ, जो भी टॉपिक बता रहा हूँ ना, उसको वीडियो को लास्ट तक देख के जाना और लास्ट में आप लोग कमेंट करना कि यह वीडियो कैसा लगा, यूज़फुल लगा तो आप डेली क्लास करिएगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की सीट के बारे में। पढ़ लिए विधानसभा नब्बे है। उसी पर राज्य में कुल कितनी लोकसभा सीट है तो ग्यारह। राज्य के वर्तमान में कुल कितने संभाग है? पाँच। छत्तीसगढ़ राज्य के सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? आप बताएंगे बस्तर संभाग। याद रखना छत्तीसगढ़ राज्य में यानी कि हमारे छत्तीसगढ़ में सबसे बड़ा संभाग है आपका बस्तर जिला, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे छोटा संभाग है आपका दुर्ग, लेकिन अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जाए तो आप बताएंगे गौरेला पेंड्रा मरवाही है। ये हम आगे आपको बताने वाले हैं, ठीक है, वो भी आपको क्वेश्चन में मिलेगा। छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना के समय कुल कितने जिले थे? सोलह जिले थे, याद रखना। और वर्तमान में अभी तैंतीस जिला है, ठीक है। कौन से जिला है? तैंतीस। अभी दो हज़ार बाईस, इक्कीस बाईस में आपको मतलब बत्तीस जिला था, लेकिन अभी वर्तमान में तैंतीस जिला है, एक जिला और बढ़ा है, वो कौन से जिला है आप लोग कमेंट करके बताना, ठीक है। छत्तीसगढ़ के वर्तमान में कुल कितने जिले हैं? तो बत्तीस, लेकिन अभी एक जुड़ा है ना, तो दोनों मिलाकर आपका हो जाएगा तैंतीस जिला। छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो राजनांदगांव। अगर सबसे छोटा पूछेगा तो दुर्ग, लेकिन अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जाए तो यहाँ पर देखिएगा गौरेला पेंड्रा मरवाही लिया है। यही आप गलती करते हो, वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते हैं ना, वीडियो को लास्ट तक देखना है क्योंकि एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछता है। देखिए आप लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाओगे। यहाँ पर पूछा है छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा जिला है तो राजनांदगांव, लेकिन छोटा जिला पूछेगा तो दुर्ग, लेकिन अगर क्षेत्रफल में पूछे जाएगा तो गौरेला पेंड्रा मरवाही बताना, ठीक है। यहीं पर आप लोग गलती करते हो एग्जाम में, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते नहीं हो। चलिए अब देखिएगा यहाँ तक मैं बताया, इसके बाद देखिए पंद्रह क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का कौन सा जिला है जो वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो आपका कवर्धा होगा। छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम राज्यपाल दिनेश नंदन सहाय। मैं वही प्रश्न लेकर आया हूं दोस्तों, एक बार रिवीजन कर लेना, वीडियो को लास्ट तक देख लेना अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, है ना। रिवाइज करके जाना, एग्जाम में ऐसी प्रश्न देखने को मिलेगा, तीस परसेंट तीस परसेंट ऐसी क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। एक बार पढ़ लेना दोस्तों, मैं गारंटी लेता हूँ तीस परसेंट आएगा, नहीं आएगा तो मैं क्लास लेकर नहीं आऊँगा, ठीक है। क्योंकि मैं जितने भी अभी रिवाइज़ किया हूँ यहीं से कम से कम पंद्रह पंद्रह नंबर, यानी कि देखिए हर एक एग्जाम में कम से कम पंद्रह नंबर का छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पूछता है, लेकिन यहाँ से पाँच से छः नंबर एग्जाम में पूछ सकता है। पढ़ने में क्या है, आपको जनरल नॉलेज पढ़ना है ना, तो एग्जाम में पूछता है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, चाहे कोई भी एग्जाम की तैयारी करें, चाहे पीएससी, व्यापम, एसएससी, रेलवे, आरआरबी, जो भी एग्जाम की तैयारी करते हो, एसएससी, सीएचएल, जो भी एग्जाम की तैयारी करो दोस्तों, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता ही है, ठीक है। हाँ तो हम कहाँ थे? यहाँ छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन है? दिनेश नंदन सहाय। छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? अजीत प्रमोद कुमार जोगी। जितने भी प्रश्न हैं ये हरिराम पटेल में भी ऐसे क्वेश्चन बुक से भी मिलता है, ठीक है। तो बिल्कुल रिलेटेड क्वेश्चन है, बुक से है, जो भी है, मैं इसको पीडीएफ लेकर बनाया हूँ, है ना, बहुत मेहनत किया हूँ। तो वीडियो को लाइक कर देना, कम से कम इस वीडियो में कम से कम दो सौ प्लस लाइक आना चाहिए दोस्तों, दो सौ प्लस। हमारे मेहनत को ज़ाया ना कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा।
छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन थे? अनुसुईया उइके, जबकि अभी उसको चेंज किया गया है, ठीक है। कौन है अभी जल्दी से बताइएगा, छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान में अभी राज्यपाल कौन है, कमेंट करके बताइएगा। इसको यहाँ पर अनुसुईया उइके नहीं लेना है, इसको अभी चेंज किया गया है। कौन है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आप सभी के लिए प्रश्न है कि वर्तमान में अभी राज्यपाल कौन है, ठीक है। ये तो अभी मध्य, ये जो अनुसुईया उइके इसको चेंज कर दिया गया है, ठीक है, ये अभी छत्तीसगढ़ में नहीं है। छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? आप सभी को मालूम होगा, भूपेश बघेल जी हैं। चलिए बीसवां प्रश्न से यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, देखिएगा। छत्तीसगढ़ राज्य की राजकीय भाषा आप सभी को मालूम होगा, राजकीय भाषा आपका हिंदी और छत्तीसगढ़ी है। छत्तीसगढ़ राज्य का राजकीय गीत अरपा पैरी की धार नरेंद्र देव वर्मा जी हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के राजकीय वाक्य कौन से? गढ़बो नवा छत्तीसगढ़, ये भी आपका पीएससी एग्जाम में लिया गया था। दोस्तों आप सभी के लिए मैं डेली क्लास लेकर आऊँगा, क्योंकि मैं हॉस्टल वार्डन और महिला परीक्षक सिलेबस को अच्छी तरीके से देख लिया हूँ, है ना। तो छत्तीसगढ़ राज्य का राजकीय पशु कौन है? जंगली भैंसा। छत्तीसगढ़ राज्य का राजकीय वृक्ष पूछा जाए तो साल वृक्ष लगाइएगा, बरगद नहीं डालिएगा, ठीक है, बरगद नहीं है। एक मिनट ना, चलिए छब्बीसवां प्रश्न देखते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का कुल कितना क्षेत्रफल कितना है? तो एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर, यानी कि एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है जो छत्तीसगढ़ राज्य का क्षेत्रफल है। और छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा नगर पूछा जाए तो आप जानते हैं रायपुर है। 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य कितनी जनसंख्या है तो बताएंगे दो करोड़ पचपन लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ अंठानवे, ठीक है, दो करोड़ पचपन लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ अंठानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है 2011 के जनगणना के अनुसार। जबकि अगर 2023 में पूछा जाएगा तो आप लोग बताइएगा कमेंट करके, ठीक है। दो, लेकिन अभी 2023 का नहीं पूछेगा, अगर एग्जाम में पूछता है जनगणना वगैरह से, व्यक्ति से, लोकोक्ति से, या भी जितने भी यहाँ पर व्यक्ति है, जनसंख्या घनत्व है, सब 2011 के अनुसार आपको पूछेगा, ठीक है, ना कि दो, आप 2023 का मत पढ़िएगा, 2011 का ही पढ़िएगा, ठीक है, लेटेस्ट है, मैं उसी को बता रहा हूँ, व्यापम में पूछता है। अब देखिए 2011 के जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ के जनसंख्या घनत्व पूछा जाए तो एक सौ नवासी प्रति वर्ग किलोमीटर बताइएगा, ठीक है। चलिए तीसवां प्रश्न देखते हैं, है ना, टोटल सौ प्रश्न देखेंगे, एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तीस, तीस परसेंट है ना, तीस परसेंट यहाँ से पूछा जाएगा, यानी पाँच से छः नंबर पूछने का चांस है। तो जांजगीर चांपा 400 मतलब 420 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। छत्तीसगढ़ राज्य के सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला पूछा जाएगा तो जांजगीर चांपा आएगा, जो कि 420 व्यक्ति प्रति है, ठीक है। और वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार राज्य में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व नारायणपुर और बीजापुर, मतलब ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूँ छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान में जो पूछे ही जाने की संभावना है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, यहाँ पर कमेंट ना कीजिएगा, गूगल से मैसेज आ रहा है ना, मतलब नेट मेरा सर्वर डाउन नहीं है, मतलब नेट अच्छी तरीके से चल रहा है, ठीक है।
तो 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि राज्य का सबसे छोटा जिला पूछा जाएगा तो कोरिया बताना 2011 के अनुसार पूछा गया तब, ठीक है। अब देखेंगे 2011 से बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं, यहाँ से एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये दुर्ग आएगा सबसे छोटा जिला, मतलब साक्षरता में सबसे अधिक दुर्ग जिला है, ठीक है, 2011 के अनुसार, ठीक है। अब 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य किस जिले में साक्षरता सबसे कम है? तो देखिए 2011 से हमेशा एग्जाम में पूछता है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा दोस्तों, मैं बार बार कह रहा हूँ, सौ प्रश्न करा रहा हूँ, कम से कम इस वीडियो में 200 से अधिक लाइक आना चाहिए, हमारे मेहनत को ज़ाया ना कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे साक्षरता जिला सबसे कम आपका बीजापुर होगा और सबसे अधिक में दुर्ग जिला होगा 2011 में। और 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ में जो साक्षरता दर कितनी, इकहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत है। अब देखिए 2011 की जनगणना को छत्तीसगढ़ राज्य भारत कौन सा स्थान है, सोलहवां स्थान है। कौन सा, सोलहवां। छत्तीसगढ़ राज्य की जनसंख्या भारत के कुल जनसंख्या कितना प्रतिशत है, दो दशमलव ग्यारह प्रतिशत। अच्छे से पढ़ लीजिए दोस्तों, मैं बार बार कह रहा हूँ आपको। 2011 के जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य के सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, रायपुर। और 2011 के जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य की न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है आपका नारायणपुर। अब यहाँ से एग्जाम में पूछता है कि 2001 से 2011 के छत्तीसगढ़ राज्य के जिला जनसंख्या वृद्धि दर अगर पूछा जाए सबसे कम में तो आपका दंतेवाड़ा होगा। अब यहाँ पर देखिएगा विश्व का सबसे अधिक किम्बरलाइट भंडार भारत के किस राज्य में है, तो आप सभी को मालूम है छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित भिलाई इस्पात संयंत्र का सहयोग स्थापित किया है, सोवियत रूस से इसे लिया गया है। बिरकोनी औद्योगिक विकास केंद्र छत्तीसगढ़ किस जिले में है, बिरकोनी आप सभी को मालूम होगा महासमुंद जिले में है। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ रेलवे मंडल और छत्तीसगढ़ राज्य मंडल का मुख्यालय आपका रायपुर में दिया गया है। अब देखिए यहाँ से पैंतालीसवां है रायपुर है। उसके बाद यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में चूना पत्थर आप सभी को मालूम है बलौदाबाजार जिले में मिलता है। उसी प्रकार छत्तीसगढ़ के लेखक जगन्नाथ प्रसाद भानु का संबंध किसे छंद शास्त्र से लिया गया है। छत्तीसगढ़ के सबसे बड़ी जनजाति आप सभी को मालूम है गोंड जनजाति, जो कि बयालीस प्रकार की जनजाति पाई जाती है, जिसमें एक सौ इकसठ उप समूह है। और गोंड जनजाति की सबसे बड़ी जनजाति है अबुझमाड़िया, याद रखना कौन सी है, अबुझमाड़िया जनजाति से भी क्वेश्चन लेकर आए हैं, है ना। फिर अब देखते हैं 51 से क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में पहली बार सीमेंट संयंत्र की स्थापना कब हुई है, 1965 में। आपका व्यापम में पूछा गया है दो बार, ठीक है। छत्तीसगढ़ का कौन सा खनिज नहीं पाया जाता, ताम्र अयस्क खनिज, ये भी एग्जाम में दो बार पूछा गया है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ राज्य के बहने वाली रिहंद नदी का उद्गम स्थल मतिरिंगा, छुरी मतिरिंगा पहाड़ी अंबिकापुर। छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय उद्यान से अभी एग्जाम में नहीं पूछा गया है, फिर भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, यहाँ से अच्छे से पढ़ना एक बार राष्ट्रीय उद्यान से, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में तीन प्रकार के राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है।
छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा? तमोर पिंगला सूरजपुर 608 वर्ग किलोमीटर। ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया। श्रम निरीक्षक यानी कि लेबर इंस्पेक्टर की एग्जाम में पूछा गया है एक नंबर में कि छत्तीसगढ़ राज्य के सबसे बड़ा जिला मतलब वन्य जीव रक्षण कौन सा है अभ्यारण्य, तो आप बताएंगे तमोर पिंगला सूरजपुर 608 वर्ग किलोमीटर। अगर सबसे छोटा जिला पूछा जाए तो 105 वर्ग किलोमीटर है आपका बादल खोल। कौन सा है? बादल खोल, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में गौमुर्दा वन्य अभ्यारण्य है? तो रायगढ़ जिले में। और छत्तीसगढ़ राज्य के सबसे ऊंचा जलप्रपात, ये भी एग्जाम में पूछा गया था, तीरथगढ़ जलप्रपात आपके चपरासी यानी कि प्यून भर्ती मंत्रालय में पूछा गया था, लेबर इंस्पेक्टर के एग्जाम में पूछा गया था। अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे चौड़ा जलप्रपात चित्रकूट जलप्रपात है। चौड़ा पूछा जाए चित्रकूट, लंबा पूछा जाए। और सबसे जलप्रपात है आपको भारत का नियाग्रा चित्रकूट जलप्रपात को कहा जाता है। छत्तीसगढ़ राज्य का पहली फिल्म कौन सी? आप सभी को मालूम है, कही देवे संदेश आपके पीएससी एग्जाम में पूछा गया था, मेंस जो कि जनवरी फरवरी में हुआ था उसमें एक नंबर से पूछा गया था। और छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम समाचार पत्र छत्तीसगढ़ मित्र आपका लेबर इंस्पेक्टर में पूछा गया था, लेकिन उसमें ऑप्शन इनमें से कोई नहीं दिया गया था, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ राज्य में समाचार पत्रिका के जनक कौन है? माधवराव सप्रे है, ठीक है। मैं वही क्वेश्चन लेकर आता हूं दोस्तों जो व्यापम में और पीएससी में पूछता है। तो महिला पर्यवेक्षक, हॉस्टल वार्डन, एडीओ, आरआई जितने भी एग्जाम होते हैं ना, तो छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान से पूछता है, इसीलिए प्रश्न लेकर आया हूँ। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा हमारे मेहनत को जाया ना करते हुए। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है बस्तर का अबूझमाड़। छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक तापमान वाला जिला मतलब स्थान कौन सा है? चांपा। सबसे अधिक तापमान जानते हो ना, चांपा, जांजगीर चांपा, जो वहाँ जांजगीर चांपा जिले में शिवरीनारायण का मंदिर स्थित है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का नागलोक तपकरा। छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित मिनी माता बांध, हसदेव बांध है ना, ये सभी एग्जाम में पूछता है। छत्तीसगढ़ के बहने वाली किस नदी को बस्तर का जीवन रेखा कहते हैं? तो बस्तर का जीवन रेखा इंद्रावती नदी को कहा जाता है मेरे दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर कितना कितना क्वेश्चन पूछा गया, टोटल सौ प्रश्न करेंगे, है ना। तो किस नदी को छत्तीसगढ़ राज्य गंगा या राज्य की जीवन रेखा कहा जाता है छत्तीसगढ़ का? तो महानदी। दोस्तों तीस प्रश्न और बचा है अभी। छत्तीसगढ़ राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ है? बिलासपुर में। वीडियो आपको कैसा लग रहा है लास्ट में कमेंट करके बताना है आपको, ठीक है। अच्छा लगता है हम डेली ऐसी क्लास लेकर आएंगे, है ना। बारहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध जैन मंदिर आप सभी को मालूम है, भांड वाला देवल वाला आरंग में, भांड देवल छत्तीसगढ़ में है ना। और छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध भोरमदेव मंदिर फणी नागवंश किस जिले मतलब राजकाल में है? तो फणी नागवंश। और छत्तीसगढ़ राज्य का सर्वाधिक प्राचीन मंदिर देवरानी जेठानी का मंदिर कहाँ है? देवरानी जेठानी का मंदिर सर्वाधिक प्राचीन मंदिर है ना, एग्जाम में कई बार पूछता है। ताला गांव आपको मालूम होगा, ताला गांव है। और छत एक मिनट, देखिएगा यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य में बूढ़ी खार यानी कि मल्हार प्राप्त प्राचीनतम मूर्ति की भगवान कहाँ है? चतुर्भुजी विष्णु की प्रतिमा। और छत्तीसगढ़ के किस जिला विद्रोह को बस्तर का मुक्ति संग्राम कहा जाता है? तो लिंगागिरी विद्रोह। तो विद्रोह से अभी दो क्वेश्चन, दो मतलब पेपर में नहीं पूछा है, है ना। विद्रोह और जनजाति से उतना ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, जबकि इसमें चपरासी में पूछा गया था विद्रोह और जनजाति से क्वेश्चन, पेय पदार्थ वगैरह से, है ना। तो जैसे जैसे क्वेश्चन पूछता है उसी प्रकार हम आपको टॉपिक लेकर आते हैं, ठीक है। तो बने रहिएगा वीडियो पर, कहीं जाइएगा मत, हम डेली क्लास लेकर आ रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। ब्रेक को करते हैं कैंसिल, बाय बाय, है ना। ब्रेक को अब बंद कर दिए हैं, अब चलिए फिर क्लास लेते हैं। तो देखिए छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम मराठा सूबेदार एग्जाम में पूछा गया था, महिपत राव दिनकर दो बार पूछा है। और छत्तीसगढ़ राज्य के मैकल पर्वत यानी कि पहाड़ियों की जो सबसे ऊंची चोटी बदरगढ़ की चोटी है ना, मतलब पहाड़ी है। और भारत के कितने राज्यों की सीमाएं से लगती है? तो छह राज्यों की, लेकिन अभी ये जो छत्तीसगढ़ राज्य है ना सबसे उड़ीसा जो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ राज्य के राजकीय प्रतीक धान आप सभी को मालूम फसल की बालियां अंकित करते हैं। और प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ राज्य के संपूर्ण क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो दक्षिण कौशल के नाम से जाना जाता है। चलिए 81 क्वेश्चन देखते हैं। भारत का कौन सा राज्य है जो मातृत्व है, यानी कि मध्य प्रदेश है ना। और छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्यमंत्री आवास का नाम क्या है? करुणा। छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा अधिकांश किस भाग के राज्य है? तो उड़ीसा। मैं आपको अभी बताया ना, जो सात राज्यों से घिरी होती है वो छः दे दिया है, वह सात है। और छत्तीसगढ़ राज्य की जलवायु उष्ण कटिबंधीय जलवायु, एग्जाम में पूछता है जलवायु वगैरह से, ठीक है। और राज्य में सर्वाधिक वर्षा किस क्षेत्र में होती है? अबूझमाड़ की पहाड़ी में। यह भी आपका लेबर इंस्पेक्टर के एग्जाम में पूछा गया था। तो जितने भी प्रश्न पूछ रहा है मैं वही क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ, वही रिपीट होता है। तो पढ़िएगा डेली हमारे चैनल पर, है ना। पहली बार आए तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, राज्य के सर्वाधिक कौन सा क्षेत्र में वर्षा होती है? अबूझमाड़ की पहाड़ी। चलिए हो गया। वन क्षेत्रफल की दृष्टि छत्तीसगढ़ राज्य कौन सा स्थान है? भारत में तीसरा है बच्चों, भारत में तीसरा। और छत्तीसगढ़ राज्य सबसे ठंडा स्थान आप सभी को मालूम है अंबिकापुर। और सर्वाधिक मात्रा में कौन सा वृक्ष पाया जाता है? साल वृक्ष। राज्य वनों का देश यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य का साल वनों का द्वीप कहा जाता है। छत्तीसगढ़ राज्य में कुल कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं? तो ग्यारह वन्य जीव अभ्यारण्य है। चलिए देखिए इसके बाद छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में रानीदाह जलप्रपात आपका जशपुर। और छत्तीसगढ़ प्रथम मराठा शासक कौन है? बिंबाजी भोसले। छत्तीसगढ़ राज्य के अमृतधारा जलप्रपात आपको कोरिया जिला। और छत्तीसगढ़ ब्रिटिश साम्राज्य किस वर्ष? अठारह सौ चौवन में। छत्तीसगढ़ राज्य किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो आप सभी को मालूम सूरजपुर, बलरामपुर और कोरिया जो तीनों ही हैं। तो एग्जाम में पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ राज्य कौन सा जिला है जो कर्क रेखा से नहीं गुजरती और इस ऑप्शन में नहीं दिया रहेगा, ठीक है। आजकल नहीं वाला सवाल ज़्यादा पूछता है।
तो यहाँ पर यहाँ तक हो गया है। अब देखते हैं यहाँ से चौरानवे वाला, आ, ये तो हो गया बताया अभी। छत्तीसगढ़ राज्य किस जिले में चांग भाखार की देवगढ़ कोरिया। छत्तीसगढ़ राज्य की सबसे बड़ी नदी आप सभी को मालूम है महानदी कितनी है, आठ सौ अंठावन किलोमीटर, जबकि छत्तीसगढ़ में कितनी बहती है, दो सौ छियासी किलोमीटर छत्तीसगढ़ में, है ना। और एक और है, कौन सी नदी है, गोदावरी नदी, कौन सी नदी जल्दी बताइएगा। छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है, लाल पीली मिट्टी, एग्जाम में दो बार पूछा गया, ठीक है। अब बात करते हैं सर्वाधिक सिंचाई का माध्यम नहर से किया जाता है, ना कि कुआं से। ये भी आपको पीएससी एग्जाम में चपरासी में पूछा गया था। छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है, मोहन शुक्ला, है ना। और सौ प्रश्न हम आपको करा दिए हैं। देखिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य की सबसे प्रमुख फसल कौन सी है, चावल, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। लास्ट में आपको कमेंट करने के लिए कहा था, टोटल सौ प्रश्न हमने कर लिया है। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो आप क्या महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं या फिर हॉस्टल वाला जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और बहुत सारी ऊर्जा हमारी खत्म हो चुकी है दोस्तों, आवाज़ भी बहुत धीरे।